मानी राष्टी अध्यक्ष जी का आप सबका स्वागत करते हुए मानी राष्टी अध्यक्ष जी से आग्रह करूँगा और मंच पर उपस्ति सभी नेताओं से आग्रह करूँगा कि वो इसका लोकारपन करें कि वो इसका लोकारपन करें कि वो इसका आग्रह करूँगा कि वो हमारे प्रत्रकार साथियों को संभोधित करें मानी राष्टी अध्यक्ष अमिस साहजी आप सबी का स्वागत है गुछराग में दिपावली के बाद नया वर्ष सुरू होता है तो मैं गुजरातियों के नवे साल की आप लोगों को बहुत-बहुत सुब कामना देता हूँ आप सभी का नया वर्ष सुब हो ऐसी इस वर से कामना भी करता हूँ मित्रो गड़ में भारतिय जन्ता पार्टी की सरकार है और उसके पंदरा साल एक दुरुष्टी से देश के लोगतांत्री की तियास में कल्यान राज्य कैसे बन सकता है इसका एक सबसे अच्छा उदारण है जब देश को अजादी मिली समिधान निर्माताओं ने कि इस प्रकार का लोगतंत्र हो इसकी कल्पना रखी और उसके उद्देश सताई किये तब इसका समुख प्रमुख उद्देश था कि जो घरीब है जो पिछड़ा है जो नीचे से नीचे है इसके लिए राज्य और केंद्र दोनों काम करें और उसके कल्यान के लिए काम करें इस प्रकार के कल्यान राज्य की कल्पना करी था गांदी जी ने उसको राम राज्य का नाम भी आजादी के पहले दिया था भारतिय जन्ता पार्टी की सरकार ने डाक्टर रमान सिंग के नेत्रूतों में 15 साल के अंदर 36 गड़ को बदलने का भरसत प्रयास किया है सफल प्रयास किया है जब 33 गड़ की रचना अटल जी की कलपना से हुई तब मद्यप्रदेश का हिस्सा रहा है 36 गड़ बिमारू राज्य माना जाता था मद्यप्रदेश स्वतही बिमारू था उसमें 36 गड़ का हिस्सा और अविक्सित रचना के बाद पहले चुनाओ में 36 गड़ की महान जनता ने भारते जनता पार्टी को मेंडेट दिया स्री रमान सिंग्जी मुख्य मंत्री बने और 15 साल से 36 गड़ विकास के रास्ते पर अग्रेसर हुआ 36 गड़ में सबसे बड़ी उपलग दी अगर रमान सिंग सरकार की है तो नकसलवाद पर रमान सिंग सरकार ने नकेल कसने का काम किया है लगबग लगबग 36 गड़ को नकसलवाद से मुक्त कराने का काम किया है 36 गड़ की पहचान एक जबाने में पिछड़े हुए राज्य के बारे में होती थी अवेवस्ता आर्थिक बिमार उपन उसकी जगे आज 36 गड़ पावर हब बना है सिमेंट हब बना है इसपाथ हब बना है एलुमिलन हब बना है एज्यूकेशन हब भी बना है और हेल्थ केर हब भी बना है और डाक्टर साब अब 36 गड़ को डिजिटल हब बनाने की दिशा में भी आगे बढ़ हैं 36 गड़ का 2018 का चुनाव बाकी सब राजनितिक दलों के लिए जीतने हारने का चुनाव हो सकता है भारतिय जनता पार्टी का जो संकल्पत्र है वो संकल्पत्र के लिए 36 गड़ का चुनाव नवा 36 गड़ के निर्मान का चुनाव है जनादेश जनासिर्वाद से हमें भरोसा है कि हम चोथी बार सरकार में आएंगे और अभी एक मनी कंचन योग है कि कैंडर में स्री नरेंद्र मोदी की भारतिय जनता पार्टी की सरकार है और यहां 36 गड़ में स्री रमन सिंग जी की सरकार है भारतिय जनता पार्टी की सरकार है ये दोनों सरकारे मिलकर 36 गड़ को और आगे ले जाने के लिए कुरुट संकल्प पनेगे और ये 36 गड़ का संकल्प पत्र इस पर डाक्टर रमान सिंग जी बाद में बात करेंगे मगर 36 गड़ के अंदर जो परिवर्तन आया है ये परिवर्तन के लिए मैं आपको जरूर कुछ चीजे बताने का प्रयास करूँगा मित्रो 36 गड़ में सबसे पहला काम अंत्योदय को हमने प्राथमिक्ता दी एक रुपिया किलो चावल निसुल्क नमक निसुल्क चर्ण पादुका निसुल्क साइकल ये सारी चीजे नीचे तक ब्रश्टाचार विहिन व्यवस्ता से सुचारू रूप से पहुँचाने का क कि कुशी उत्पादन बढ़ाना एक विशय होता है कुशी की लागत में कमी करना एक दूसरा विशय होता है मेरी देश भर की सरकारों को आंकडों का अध्यान है कुसी की लागत पर सबसे ज्यादा कमी करने में क्योई सरकार ने सफलता पाई है तो वो रमन सिंग सरकार ने पाई है कहने में मुझे कोई जीशत नहीं है एक और कुसी की लागत कम करी दूसरी और धान की और बाकी उपजों की खरीदी के लिए एक वैज्यानिक व्यवस्ता करी उनको बॉनस के साथ एक अच्छा दाम देकर किसान के घर में समरुद्धी पहुचाने की बात करी राशन की दुकान जो गरीब के लिए पेट भरने के लिए सबसे आसास्प स्थान होता है उसको नीजी हातों से अठाकर सहकारी करण करा और आईटी का उप्योग करते हुए इसके लिकेज पर जीरो प्रतिसत ले जाने में 36 गर सरकार ने सफलता में समर्थन मुल्य पर धान की खरीदी प्रमुक सारी फसलों को समर्थन मुल्य पर खरीदना सबसे पहले कोऊसल 59 के लिए स्किल डेवलप्मेंट के लिए अपना कानून बनाने वाला राज्य 36 गर बना और कौसल उन्नेयन के माध्यम से घरीब ट्राइबल बच्चे घरीब पिछडी जाती के बच्चों को रोजगारी देने के लिए 36 गड़ सरकार ने बहुत अच्छे से काम किया है मंड़गा की योदना को भी ब्रश्टाचार विहीन तरिकों से नीचे तक पहुँचाया और देश में 1500 दिन तक रोजगारी मंड़गा की देने वाला सबसे पहला राज्य बना मंड़गा के अंतरगत 50 दिन का अतिरिक्त रोजगार 36 गड़ राज्य ने दिया और घर्बवति माता को एक माह के अवकास के साथ मद्दूरी के साथ अवकास का भी उसको फाइदा दिया कौसल अधिकार को कौसल विकास को अधिकार के रुप में देने का काम सबसे पहले 36 गड़ ने किया है और 14 प्रतिसत का लक्स समाप्त करने वाला 36 गड़ सबसे पहला राज्य बना है प्रदेश के सभी जिलों में लाइवली हुड कॉलेज स्थापित करने वाला ये पहला राज्य बना असंगठीत मद्दूरों के 15 लाग से अधिक परिवारों को चार दर्जन से अधिक कल्यान कारी योद्नाओं से समाहित करकर इनके जीवन में एक नई आशा का संचार किया अल्पकालीन लून किसानों को सुन्य प्रतिसत पर उपलब्द कराने वाला पहला राज्य प्रतिसत पर करने का काम किया है मेरे पास बहुत सारी ऐसी चीजे हैं जो मैं गिना सकता हूँ मगर आद दिन है आपको आगेर की योद्नाओं बताने का और हमारे मुख्यमंत्री जी उसको बताएंगे मगर मैं अनुसुची जन जाती कि वनवासी भाईयों के लिए लगवग लगवग तीन लाग अर्टालीस जार वन अधिकार पत्रों का वित्रण करकर साथ लाग एकड भूमी जिसका अधिकार वनवासी ओको देने का काम भारतिय जन्ता पार्टी की रमान सिंग सरकार ने कि वित्यूत कनेक्शनों की संख्या एक लाग बीस हजार से बढ़कर पांच लाग पचास हजार करना और आज हर घर के अंदर बिजली पहुंचाने की दिशा में 36 गड काफी आगे निकल गया है 24 गणता बिजली रोड रस्तों से ठेट आदिवासी गाओं तक एक जाला बुनना पूरे राज्य में सडक, बिजली, पानी, दवा, बील, सिक्सा, रोजगार इस सारी चीजों को मुहईया कराना और कॉंग्रेस के जूठे प्रचार के सामने लड़ते हुए जण कल्यार में 15 साल तक लगे रहना मैं मानता हूँ यह बहुत बड़ी चुनोती थी पहले 10 साल स्री रमण सिंग्जी ने अकेले 36 गड़ के विकास की दूरा समाली 10 साल के बाद 2014 में 36 गड़ की जनता के आशिरवाद से देश में नरेंद्र मोधी जी प्रधानमंत्री बने और देश में भारती जनता पार्टी के नित्रतों में सरकार बनी प्रधानमंत्री बनने के बाद नरेंद्र मोधी जी ने 36 गड़ के विकास के लिए बहुत सारा किया है सबसे पहले ट्राइबल विकास के लिए जो हुआ है प्रधानमंत्री खनिक शेत्र कल्यान योद्ना लगवग लगवग देश बर में 18,000 करोड का फंड 65 विकास के प्रकॉल 36 गड़ जैसे छोटे राज्य को लगवग 3,000 करोड का फंड मिला है 115 पिछड़े हुए जिल्ले जो एस्टी एस्टी बहुल जिल्ले हैं इसके विकास के लिए आगे बढ़ाना बांस मिशन को आगे बढ़ाना वनबंडू कल्यान योधना के तहट प्रत्यक आदिवासी ब्लॉग के लिए 10 करोड रुपिया देना मैं मानता हूँ बहुत बड़ी उपलब्दी है 184 नए एकलव्य मॉडल आवासी है स्कूल बनाए गए गए और 36 गड़ की भूमी पर से ही वनदन, जंदन और गोवर्दन योधना को 30 लाग से ज़्यादा आदिवासीों को रोजी रोटी देने की योधना को आगे बढ़ाने का काम किया है कॉंग्रेस के सासन में हमेशा बात उठाई जाती थी कि वही किसानों को ठीक से इनका दाम मिलना चाहिए उपज का आयोग के बाद आयोग बनते थे मगर कुछ नहीं होता था भारतिय जन्ता पार्टी की सरकार ने स्वामिनाथन आयोग की जो मुख्य सिफारी थी लेड़ गुना समर्थन मुल्य लागत से लेड़ गुना समर्थन मुल्य उसको पुरा किया और आज 200 रूपय की बड़ोतरी प्रस रमान सिंग बॉनस 300 रूपय का 500 रूपया ज्यादा भाव से दान की खरीदी शुरू है मक्के की खरीदी गई बहुत अच्छे दामों से शुरू करने का काम किया है मैं दो आकरे जरूर आपको बताना चाहूंगा जब कैंद्र में कॉंग्रेस की सरकार थी तब 36 गर सरकार को 13 फाइनांस कमिशन के तहट 48,088 करो रूपया मिलता था 48,088 करो रूपया 14 फाइनांस कमिशन है 13 वा वीतायोग समाप्त हुआ 14 वा वीतायोग नरेंद्र मोदी जी की सरकार बनी भाजपा की सरकार बनी और 14 वे वीतायोग में 14 फाइनांस कमिशन में नरेंद्र मोदी सरकार में 36 गर के लिए जो 48,088 करोड रुपया मिलता था उसको बढ़ा कर 1,37,927 करोड रुपया देने का काम किया लगबग 90,000 करोड रुपय की बढ़ोतरी 36 गड़ के विकास के लिए हुई इसके लावे स्वाइल्ट हेल्ट मैनेजमेंट के लिए 14 करोड कुषी सिंचाई योधना के लिए 45 करोड राष्टिय कुषी विकास योधना के लिए 680 करोड प्रदानमंत्री आवास योधना के लिए 500 करोड स्मार्ट सिटी राइपूर के लिए 192 करोड स्वच बारत के लिए 210 करोड रेल लाइन रगोट से जगदलपूर 2,000 करोड, पैलेट प्लांट 4,826 करोड, विलाई प्लांट का विश्ता 9,350 करोड, अमरूत योदना 9 सेरों के लिए 1,000 करोड, और परियटन ट्राइबल टूरिजम सर्किट के लिए 100 करोड, कुल मिलाकर 18,000 करोड उपिया और देने का काम भारतिय जनता पार्टी की सरकार में किया है, इसके अलावे डिस्ट्रिक मिंडल फंड के 36 करोड, मुद्रा लौन के 10,000 करोड, उदर टरंड राउंड अवधी में 31 करोड, लगबग मुद्रा बैंक के लाभारती 26 लाग, प्रद और प्रजानमंत्री उज्वला योदना के तहट, 30 लाग से ज़्यादा घरीब महिलाओं को घैस का सिलिंडर देने का काम किया है, भारतिय जनता पार्टी की सरकार ने जीस प्रकार से काम किया, इसका कंपेरिटिव स्टडी मेरा सभी पत्रकार मित्रों को आगरा है, कि आप लोगों ने 36 गड़ की जनता के सामने रखना चाहिए, तिस से 36 गड़ की जनता उचीत फैसला कर सकता, वादा करना एक बात है, वादों को पूरा करना एक बात, 9000 करोर का बजेट छोड़कर कॉंग्रेस पार्टी गई थी, आज 9000 करोर के विकास के बजेट को 83,000 करोर तक पहुचाने का काम भारती जनता पार्टी की सरकार ने की आये, लगबग लगबग 10 गुना वृद्धी की हैं, जी स्टीपी 38,000 करोर था, आज 2,91,000 करोर इसमें भी करिब करिब 9 गुना वृद्धी करने का काम किया है, विद्धित उत्पादन 4000 मेगावोट था, आज 22,000 मे पहुचाने की संक्याति किसानों के लिए, आज 4,50,000 है, कुरूशी में खाद्यान का उत्पादन 65,000,00 मेट्रिक टन होता था, आज 103,000,00 मेट्रिक टन होता है, बीच का उत्पादन 45,000 क्विंटल होता था, आज 10,50,000 क्विंटल होता है, बागायत का फ्रूट्स का उत्प लाख मेट्रिक्टन होता है मचली एक लाख दस अजार मेट्रिक्टन थी आग तीन लाख पच्छतर जार मेट्रिक्टन उसका उत्पादन होता है उत्पादन से ज्यादा ध्यान की खरीदी के आंकड़े आपके ध्यान में लाने जैसे हैं खरीब ध्यान की खरीदी एक हजार नहीं धान की खरीदी कुल पहले पांच लाख मेट्रिक टन थी पांच लाख मेट्रिक टन चे बढ़कर सतर लाख मेट्रिक टन तक पहुचाने का काम भारतिय जनता पार्टी की रमन सिंग सरकार ने किया है कुशी का व्याददर 14 प्रतिसत था आज 0 है लगबग लगबग सिंचाई की व्यावस्ता में बहुत बड़ी बढ़ोत्री की है उसको 50 प्रतिसत बढ़ाने का लट्स लेकर भी इस संकल पत्र में आये हैं मुख्यमंत्री जी एक हजार बहत्र किलोमीटर सडके थी ग्राम सडके आज 22 किलोमीटर ग्राम सडके हैं कुल सडके 29,000 किलोमीटर थी उसकी जगए 61,000 किलोमीटर तक पहुँचाने का कार हर ख्षित्र में चाहे MBBS की सिटे बढ़ानी हो चाहे में Engineering की सिटे बढ़ानी हो हर ख्षित्र में लगवग लगवग दस गुना बढ़ोत्री करने का काम कीए मित्रो मैं इतना ही कहना चाहता हूं जिस पार्टी को नक्सलवात के अंदर क्रांती दिखाई पड़ती हो, नक्सलवात क्रांती का मध्यम दिखाई पड़ता हो, वो पार्टी 36 गड़ का भला नहीं कर सकती, हमें क्रांती दिखाई पड़ती है घरीब के घर में से धुआ मुक्त करकर उसके घर में घैस का सिलिंड पहुंचाने में उसके घर को अंधेरे से मुक्त करकर बिजली का बल पहुंचाने में हमें क्रांती दिखाई पड़ती है अनपड़ बच्चे को लिखना पढ़ना सिखाने में हमें क्रांती दिखाई पड़ती है राज्य के अंदर उद्योग लगा कर उसको रोजगारी दिन लिखाई हुए किसान के चहरे को और डेड़ गुना समर्थन मुल्य देकर उसके चहरे पर मुस्कान लाने में हमें कांटी दिखाई पड़ देंप इस देश पर करीब करीब 55 साल तक राज्य किया है मगर देश के अंतिम व्यक्ति तक विकास पहुंचाने का काम जहां जहां भारतिय जनता पार्टी की सरकारे बनी और अब के अंदर की नरेंद्र मोदी सरकार करी दिए साड़े चार साल के अंदर 22 करोड लोगों को सीधा लाब कहुंचाने का काम भारतिय जनता पार्टी की नरेंद्र मोदी सरकार ने किया है और रमन सिंग जी ने यहां पर विकास के सारे रेकोर्ड तोड़ते हुए आगे बढ़ने का काम किया है हजारों लोगों से संपर किया गया है 36 गड़ के बुद्धी जीवियों से संपर किया है बूत बूत में हमारे कारेकरताओं ने लाखो वनवासियों से पीछड़ी समाज के लोगों से संपर किया है महिला युवा और किसानों से संपर किया है और संपर करकर एक वास्तव दर मानता हूँ कि इनका रेकोर्ड है कि तीनों चुनाओं में उन्होंने जो किया है कहा है वो उन्होंने किया है चौथा संकल पत्र भी उनका जो होगा वो निश्चीत रूप से हम पुरा करेंगे इसके एक-एक सब्द को जमीन पर उताने में भारती जनता पार्टी की टिम स्री रमन सिंग के नित्रूतों में हमारे प्रदेश अध्यक्ष के नित्रूतों में कटीबद रहेगी इसका भरो में हमारी सरकार बनी है और जीस प्रकार का माहोल रमन सिंग को जन आशिरवाद यात्रा में मिला है उससे मुझे भरोसा है कि चौथी बार भी आप रमन सिंग जी को आशिरवाद देकर इस जनता की 36 गड़ाज्यकी सेवा करने का मौका देंगे और रमन सिंग जी ने भी जी 36 गड़ को आगे बढ़ाने में कोई कसर नहीं छोड़ी है अगले 5 साल भी मोधी जी के नेथ रुत में 36 गड़ को विमारू से विक्सीत बनाने के बाद अब समुरूद बनाने की दिशा में आगे ले जाएंगे एक समुरूद 36 गड़, 9-36 गड़ की दिशा में रमन सिंग की सरकार आगे बेड़ेगी इसका मुझी भरोसा है अब मैं स्री रमान संग्जी को सिधा ही निवेदन करता हूं कि वो आपके सामने संकल्पत्र की मुख्य बातों को रखें मानी राष्ट्री अध्यक्जी ने नौवा छंकल्पत्र दोहजार अठारा और एक संकल्प लेकर हम सब आगे बढ़े हैं दोहजार तीन आठ और तेरा के बाद अठारा में फिर छंकल्पत्र की जनता के बीच एक संकल्प के साथ जा रहे हैं चत्रिगण को जिसका निर्माण मानी अटल विहारी बाचपई ने किया था उनके सपने के अनुरूप उस चत्रिगण का निर्माण के लिए प्रतिबद्ध है और राश्टी अध्यक जी ने उस संकल्प को आज आपके सामने छत्रिगण के धाई करोड की जनता के भरुसे को और विश्वास को प्रगट किया मैं सुरुआत करना चाहूंगा कांग्रेस और कांग्रेस ने जो घोस्रापत्र पस्तुत किया कांग्रेस ने किसानों को एक बोर्ट बैंक की तरह देखा और आज तक इस्तमाल किया आजादी के साथ साल भी इतने के बाद भी जैदि किसानों की हालत खराब थी तो उसके जवाबदार कांग्रेस की पुरानी सरकार रही है मोल भो सुधा है उनको प्लग दिनी गवा आज बड़ी बड़ी वाते घोस्रापत में करने वाले कांग्रेस के वारे मित्र कांग्रेस के नत्यत में यूपिय की सरकार 2006-14 तक स्वामी नाथन रिपोर्ट पर कोई कारवाही नहीं किया आज पचीस सो के कीमत बोलने की बात कर रहे है धान के कीमत बढ़ाने की बात कर रहे है जब सरकार में थे 2006-14 तक स्वामी नाथन के रिपोर्ट पर कोई कारवाही नहीं की केवल बयान बाजी करते रहे आज यदि केंद सरकार ने खरीब पसलों के नियुनतम समर्थन मूल और लागत मूल में डेड़ गुना वृत्थी का तोफ़ा यदि दिया है तो माननी नरेन मोदी जी ने इस काम को आगे बढ़ाया है मुझे लगता है कि किसानों के लिए 36 गड़ में जिन योजनाओं को हमने आगे बढ़ाया है और जिन योजनाओं को आज 2018 में जिन बातों को हम दोराना चाहते हैं उसकी भूमी का मैं कहना चाहूंगा किसानों को समर्थन मुल और किसानों को खरीदी की पूरी विवस्था कहां पांच लाक मेट्रिक तन धान खरीदी होती थी याज शत्तर असी लाक इस साल 80 लाक मेट्रिक तन धान खरीदी की विवस्था 36 गड़ में भारती जंता पार्टी की ने बनाई जंता का किसान का विश्वास जीता और उचित मूल पर धान खरीदी 300 रुपया क्विंडल का हमारे बोनस की विवस्था 200 रुपया समर्थन मूल वृद्धी 2050 और 80 में धान खरीदी की पूरी विवस्था हमने की है 24 सो करोर का बोनस 32 लाग किसानों के लिए मुफ्थ नमक की योजना कंटिनू चलेगी 24 गड़े बिजली क्या इस्थी थी बिजली की कांगरिस के सासन काल में आज ना किवाल 24 गड़े हम बिजली दे रहे हैं ये संकार को हम दोहरा रहे हैं उस सिक्षा पर एक प्रतिशत ब्यातर रिंद की बात हम कर रहे हैं इसके साथ ही साथ जो 36 गड़े किसानों के लिए और बस्तूरों के लिए जो योजना हुई साथ वरसे अधिक आयू के लगू सिवान किसानों और भूवी हीन क्रिसी मजदोरों को एक हजार रुपया का पेंसन अगले पांच वरसों में किसानों को दो लाक डै पम कनेक्शन देने की योजना दलहन तिनहन किसानों के नियूंतम समर्थन मूल पर खरिदी की व्यस्था लगूवन उपच का नियूंतम समर्थन मूल हमने कहां तक पहुँचे हैं आज पचीस सो रुपया आज तेंदुपत्ता की संग्राण में प्रती मानक बोरा खरिदी की व्यस्था हमने की है चार सो रुपया से बढ़ाती हुए हमने संकल्प लिया है इस सवर्थन मूल को तेड़ गुना और बढ़ाएंगे चत्रिजगण में जेवी खेती की रूप में विक्सित किया जाएगा चत्रिजगण नकसल से मुक्त प्रदेश बनेगा इसका संकल्प लिया है अनुसुचित जाती जन जाती के बच्चों है तो गुरुघासी दास एवं अमर शहीद गुन्डदूर छात्रवित्ती योजना सुरुकेगी नेरास्रित प्रेंशन में विद्धी की जाएगी ग्रामीड और शहरी गरीब परिवारों के लिए पक्का आवास ये बहुत बड़ी योजना 2022 तक सब के लिए आवास ये इस संकल्प को छत्यगर ने फिर से नवा छत्यगर के संकल्पत में दोराया है नोनी सुरुक्षा योजना जिसे एक लाग की रासी दी जाती थी अब उसको बढ़ा के दो लाग उर्पया किया जाता है कक्षा नवी में प्रवेश पाने वाले समस चाथ चात्राओं को निसुल्क साइकिल बारवी तक सभी चाथ चात्राओं को निसुल्क गडवेश और पाट पुस्तक सभी के लिए निसुल्क पाट पुस्तक और गडवेश की विश्ता मेघावी छात्रों को छात्रावास की सुईधा निसुल की स्कूटी महिलाओं को व्यापार है तो दो लाक स्वासाता समू को पांच लाक तक ब्याज मुक्त रिंड देने की विवस्ता जिला हस्पिताल बनेंगे मल्टी स्पैसिलिटी अंबिकापूर जग्दलपूर में सुपर हस्पिंसिलिटी हस्पितर का नर्माण विवाओं को रोजगार सुनिशित करने के लिए कोशल ओन्यन रोजगारी भत्ता दो सो करोड रुपिया के उद्यमिता मस्टर फंड की स्थापना हिंदी और च्छतिगड़ी भासा के विकास के लिए नया विश्विद्याल है पेंसनर को एक हजार रुपिया पती माँच चिकिस्था भत्ता गरीब परिवारों को पांच लाख स्वास सुरक्षा के लिए हमने जिस योजना की सुरुआज की उसको आगे करेंगे गरीबों के लिए पांच लाख रुपिया तक आईश्वान भारत और एक लाख रुपिया जो पचास हजार तक अभी हम स्वास सुरक्षा में यूनिवरसल हेल्थ स्कीम जी को लगबनाया है पचास हजार का उसको बढ़ाके सीधा एक लाख रुपिया यूनिवरसल हेल्थ स्कीम ये सब के लिए हमने इस योजना को लागब किया है एक लाख तक स्वास दीमा और गरीबों को पांच लाख तक के इलाज की वैस्था पत्रकार कल्यान वोर्ड का गठन एड़ोकेट प्रोटेक्शन एक्ट लागब किया जाएगा सभी बलाग मुक्षालय पर सासी कर्मचारियों के लिए कालोनी का निर्माड नगरी छेत में इस्थाई एवं नजूल पर्टों का निमिती करण और नमीनी करण का कार की जाएगा पुलिस सेवा शर्तों संबंधी शिकायतों के तुरी समधाने तो एक विशेस विवस्था का निर्माड रायपूर अटरल अगर बिलाई दूर राजनगाओं सभूक का स्टेट केप्टल के रूप में विक्षित किया जाएगा चोटे विवापारियों को पांश लाग तक विवापार भीमा चत्यगड का विश्व पटल पर एक प्रसिद परेटर इंस्थाल के रूप में विक्षित किया जाएगा जिन कल्पना को हमने पूरा किया है उसको आगे बढ़ाने का काम हम करेंगे और इसके साथ इसाथ चत्यगड में जो योजना हमारी चल रही है जैसे आज्यू का मिशन कालेज ये अपने आपने हिंदुस्तान में 27 जिलों में लैवलिवूट कालेज की स्थापना की गई और स्रमीकों के लिए स्रम कल्यान मंदल, भवनियम सन इर्माड कल्यान मंदल, असंगठित कर्मकार मंदल के लिए जो योजना है चल रही है, उस योजना का विस्तार हम करेंगे, इसके साथ साथ बाल स्रमन योजना, बाल हिदा योजना और जिन योजनाओं को विस्तार हमने इस पांच सालों में किया है, उसको आगे बढ़ाने का काम करेंगे कांग्रिस और कांग्रिस के घोसना पत्र में जिन मुद्दों को रखा गया है मुझे लगता है कि सिर्फ या जूट और चलावा के सबाए कुछ नहीं क्योंकि 40,000 करोड का बजट कहां कांग्रिस ने उस 5-6,000 बजट छोड़ा था आज घोसना पत्र में 40,000 करोड की बाद सिर्फ चुनाओ जीतने के लिए ये सारी घोसनाय की गई है चतिरगर में भारती जनता पार्टी ने जो कहा उसको सत प्रतिशत किया और आज जो हम अपना नवा चतिरगर संकल पत्र 2018 लेके आ रहे हैं इसका सत प्रतिशत क्रियावन भारती जनता पार्टी करेगी आज इस संकल पत्र को हमने दोरा है आप सब को बहुत बहुत धन्यवाद और आप सब भोजन पर आमंत्री थें बहुत बहुत धन्यवाद झाल प्रत्र करेघक पन्यवाद का रचल पत्तिक झाल की, की, की झाल झाल